सेंटर की खुशी आजकल फूले नहीं समा रही और इसका अंदाजा हम modi गवर्नमेंट द्वारा हाल ही में लिखे ट्वीट्स, पोस्ट और स्पीचेस से लगा सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, ये अंदाजा modi गवर्नमेंट द्वारा लेटेस्ट डेवलपमेंट से भी लगाया जा सकता है। जम्मू एंड कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करके हटाने का जो डिसीजन 2019 में modi गवर्नमेंट ने लिया था, जब Supreme court की 5 जज बेंच ने उसे अपहेल्ड किया तो उसके बाद का रिएक्शन तो आप सभी जानते ही हैं। वर्डिक्ट के आते ही modi गवर्नमेंट में एक खुशी की लहर दौड़ गई थी and we saw Prime Minister Narendra Modi tweeting as the verdict today is not just a legal judgment, it is a beacon of hope, a promise of a brighter future and a testament to our collective resolve to build a stronger, more united India. Hashtag नया जम्मू कश्मीर। यहाँ तक कि यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ने भी प्राइम मिनिस्टर modi की तारीफ करते हुए Supreme court के इस वर्डिक्ट को एक हिस्टोरिक जजमेंट बताया था। इस जीत के बाद सेंटर ने पीछे मुड़ के नहीं देखा और कुछ ही दिन में उन्होंने इलेक्शन कमीशन बिल पास कर दिया था। क्रिटिसिज्म से बेफिक्र modi सरकार ने इस बिल को पास करते हुए Chief Justice of India को ही सिलेक्शन पैनल कमेटी से हटा दिया और उनकी जगह प्राइम मिनिस्टर modi द्वारा अपॉइंटेड एक मिनिस्टर को रख दिया। अब लोगों की माने तो ये मूव बहुत ही गलत और अनकॉन्स्टिट्यूशनल था। ऑपोजिशन के कंसर्न्स थे कि इसकी वजह से पैनल में टू इज टू वन की मेजोरिटी से चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट की जाएगी एंड ये कम्प्लीटली अनफेयर होगा। पर modi गवर्नमेंट कहाँ रुकने वाली थी। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अभी इलेक्शन कमीशन बिल पर माहौल गर्म ही था कि सरकार ने फिर से एक और धमाका कर दिया और इस बार जो धमाका किया गया है वो कुछ ज्यादा ही सीरियस और गौर करने वाला है। 2024 जनरल इलेक्शन से पहले आउटडेटेड लॉज में बदलाव लाती modi गवर्नमेंट कुछ न कुछ ऐसे चेंजेस कर रही है जो समझ पाना काफी मुश्किल है कि सही है या नहीं। कॉन्स्टेंटली बैश और क्रिटिसाइज होने के बावजूद it seems that they are unstoppable and want to do it their way. तो ऐसा ही एक बड़ा चेंज टेलीकॉम सेक्टर में भी देखने को मिला है। आपको बता दूं कि 2 महीने पहले गवर्नमेंट ने draft of the telecommunication bill 2022 release किया था। इसके कुछ गुड इंटेंशन होने के बावजूद ड्राफ्ट बिल ने काफी क्रिटिसिज्म और बैकलैश रिसीव किया। ऐसा कहा जा रहा था कि अगर ये बिल पास होता है तो government could even indirectly force you to pay for using services like WhatsApp. पर क्या सच है, इसका खुलासा तो रिसेंटली 18 दिसंबर को सेंटर द्वारा इस बिल को पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करने के बाद ही हुआ है। हालांकि एक बात अब भी सेम है और वो है modi गवर्नमेंट की बैकलैशिंग। क्यों, आइए जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 एक अटेम्प्ट है to modernise the existing regulatory framework in the telecom sector. The new bill aims to replace 3 existing act, the Indian Telegraph Act 1885, Wireless Telegraphy Act 1933 and the Telegraph Wires Unlawful Possession Act 1950.
जैसे कि हम जानते हैं कि Indian telecom sector wide range of technological advancement और चैलेंजेस से गुजर चुका है, इसलिए ये वाइटल है कि हम आउटडेटेड रेगुलेशंस को मॉडिफाई करें और रैपिड चेंजेस के अनुसार नई रेगुलेशंस बनाएं। According to our government, the new bill aims for minimum but effective regulation of the telecom sector. Union Minister for Communications, Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw ने इस बिल को इंट्रोड्यूस करते हुए बताया, telecommunication sector is a key driver of economic and social development. It is the gateway to digital services. Security of our country is vitally dependent on the safety of telecommunication networks. Therefore, there is a need to create a legal and regulatory framework that focuses on safe and secure telecommunication network that provides for digitally inclusive growth. He added, the nature of telecommunication, its usage and underlying technologies have undergone massive changes, especially in the past decade. Therefore, there is a need for enacting a legislation for telecom sector that serves the needs of our society. आपको बता दूं कि इस बिल की कुछ हाइलाइट्स हैं। जैसे कि आप जानते होंगे कि करंटली टेलीकॉम डिपार्टमेंट 100 तरह की लाइसेंसेस, रजिस्ट्रेशंस और परमिशंस इशू करता है, पर यह बिल इन सभी को एक सिंगल ऑथराइजेशन प्रोसेस में क्लब करता है। साथ ही over the top OTT platforms और एप्स को बिल में टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज की डेफिनेशन से हटा दिया गया है, giving huge relief to communication service providers such as WhatsApp and Telegram, which will thus remain out of telecom regulations. Next highlight ये है कि एंटिटीज को स्पेक्ट्रम प्रोवाइड करने के लिए ऑक्शन का तरीका ही प्रेफर किया जाएगा, but outside of satellite communications administrative allocation will be done for sectors like metro rails, community radio, defence, railways and police among others. ये बिल गवर्नमेंट को उन स्पेक्ट्रम को लेने के लिए अलाउ करता है जो अनयूटिलाइज्ड है for insufficient reasons and also open the door for sharing, trading and leasing of spectrum. Entities को ऐसे अनयूज्ड स्पेक्ट्रम को सरेंडर करना पड़ेगा और साथ ही उन्हें गवर्नमेंट की ओर से इसके लिए कोई पेमेंट भी नहीं दी जाएगी। एंटिटीज को उनके यूजर का बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन कैरी आउट करने के लिए कहा गया है ताकि फ्रॉड को रोका जा सके। इस प्रोविजन ने यूजर्स की प्रिवेसी पर कंसर्न्स रेज कर दिए हैं। एक और जो बड़ा कंसर्न इस बिल के इंट्रोडक्शन के बाद उठ रहा है वो ये है कि ये bill central and state governments और स्पेशली ऑथराइज्ड ऑफिसर्स को एम्पावर करता है to seek interception, disclosure and suspension powers in case of a public emergency और इंटरेस्ट और सेफ्टी। हालांकि press messages meant for publication in India and of correspondence accredited to state और सेंट्रल गवर्नमेंट्स को इंसेप्शन से एग्जेम्प्ट किया गया है, पर फिर भी उन्हें नेशनल सिक्योरिटी रीजंस के लिए इंटरसेप्ट किया जा सकता है। ये बिल जो पार्लियामेंट लिस्ट ऑफ बिजनेस में संडे इवनिंग को एज अ सरप्राइज ऐड हुआ, also empowers the centre to take over control and management of telecommunication services and networks in the interest of national security और in the event of a war. जी हाँ, आपने सही सुना, ये बिल गवर्नमेंट को अलाउ करता है कि वो नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट या फिर इमरजेंसी केसेस में टेलीकॉम सर्विसेज को टेक ओवर कर सकते हैं और मैसेजेस को इंटरसेप्ट कर सकते हैं। हालांकि ये सिर्फ टेम्परेरी पोजीशन होगा। इतने इमेंस पावर्स, वो भी टेलीकॉम सेक्टर को लेकर एक काफी अलार्मिंग मामला है।
जहां आए दिन India में वायलेंस जैसे सिचुएशन पर इंटरनेट शटडाउन के इंसिडेंट देखने को मिलते हैं और लोगों को गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ क्रिटिसाइज करते हुए पकड़े जाने पर उन्हें एंटी टेरर लॉ के अंडर बुक कर लिया जाता है, अब वहां और भी कॉशन के साथ बात करने की आदत डालनी पड़ेगी। इसके अलावा लोगों का मानना है कि ये न्यू रूल्स गवर्नमेंट के खुद के डिजिटल India के विजन को मार रहे हैं। जैसे कि हमने आपको बताया कि बिल ने स्पेक्ट्रम के एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन के लिए डोर्स ओपन कर दिए, पर ये एक डिबेट बन चुकी है between the government and a divided industry, जहां रिलायंस जियो को स्पेक्ट्रम ऑक्शनिंग के लिए बुलाया गया था rather than administratively allocating it. Airtel web one ने गवर्नमेंट को स्ट्रांगली रिकमेंड किया है कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन का रूट ले और इसके लिए फी चार्ज करे। आपको बता दूं कि ये Supreme COURT के 2012 में 2G केस की रूलिंग के बैकड्रॉप में देखने को मिल रहा है। It held that the allocation of 2G spectrum by the Congress-led UPA government was illegal and arbitrary exercise of power, as it went on to cancel more than 100 telecom licenses allotted to companies. तब से लेकर अब तक गवर्नमेंट द्वारा स्पेक्ट्रम के allocation for most commercial purposes had became a no-go area given the discretionary nature of such decisions. हालांकि सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की कहानी थोड़ी अलग है। टेरेस्ट्रियल स्पेक्ट्रम जो मोबाइल कम्युनिकेशंस के लिए यूज होता है, सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की कोई नेशनल टेरिटोरियल लिमिट्स नहीं है और ये नेचर में इंटरनेशनल है। तो इससे गवर्नमेंट के डिसीजन को समझा जा सकता है कि उन्होंने सैटेलाइट स्पेक्ट्रम के एलोकेशन को क्यों अलाउ किया, because there is no precedent of auctioning such airwaves globally. The TRAI will decide the pricing of this spectrum and the methodology of allocation. इस बिल में सेंटर के पास नेटवर्क्स और टेलीकॉम सर्विसेज को ऑथराइजेशन देने का भी पावर है, जब तक वो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए कुछ एंटिटीज को एग्जेम्प्ट नहीं कर देते। सो आप देख ही सकते हैं कि किस लेवल की और कितनी पावर्स सेंटर ने इस बिल के जरिए खुद के पास रखी है, और ऐसा करने के पीछे उनके दो बड़े रीजंस हैं। First, to modernise the outdated colonial laws and दूसरा नेशनल सिक्योरिटी। आपको उनका ये न्यू बिल कैसा लगा? Share with us and keep following LawChakra for more such news.